Hello friends, welcome back to my channel Pushpalata kitchen. Pushpalata kitchen को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले जब भी मैं कोई न्यू रेसिपी डालूं। और हाँ, जो वीडियो के नीचे लाइक का बटन है उसको क्लिक ज़रूर करें, उससे हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आगे और अच्छी अच्छी रेसिपी आपके साथ शेयर करने के लिए। और इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो कर लें, इंस्टाग्राम आईडी मेरी है pushpalata kitchen 15, तो मैं वहाँ पे भी अपने वीडियोस को शेयर करती हूँ।
फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बिल्कुल न्यू रेसिपी, एकदम हेल्दी और डिफरेंट रेसिपी। और आज मैं दोबारा से Leftover recipe लेके आई हूँ आप सभी के लिए। कभी भी आपके घर में अगर leftover बच जाता है तो आप उसका क्या बना सकते हैं हेल्दी सा, तो वही मैं आज इस वीडियो में बनाऊंगी, बताऊंगी। और तो मैंने किस कैसे बनाया है ये और इसमें मैं क्या-क्या डालूँगी जिससे कि बहुत ज़्यादा हेल्दी हो जाएगा। तो चलिए रेसिपी की तरफ चलते हैं और मैं बताती हूँ मैंने इसको कैसे बनाया है। ये लच्छा पराठा बहुत ही टेस्टी लगता है और साथ में बहुत ही हेल्दी भी होता है। चलिए बताती हूँ। तो ये रेसिपी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे Leftover दाल का यूज़ किया है और यहाँ पे मैंने लिया है गेहूं का आटा और मैंने लिया है लौकी। तो इससे मैं बनाऊंगी ये लच्छा पराठा। तो ये एकदम डिफरेंट और हेल्दी रेसिपी है, आप बनाइए और अपने बच्चों को खिलाइए। बच्चे ऐसे तो खाते नहीं हैं लौकी, तो इस तरह बना के अगर आप खिलाते हैं तो उनको बहुत पसंद आएगा। तो सबसे पहले हम लौकी को ग्रेट कर लेंगे। तो आप देखिए यहाँ पे मैंने लौकी ग्रेट कर लिया है और ये बहुत ही फेमस है, गुजरात का रेसिपी है, इसको थेपला बोलते हैं। तो यहाँ पे मैंने आज ये Leftover दाल से और बनाया है। तो यहाँ पे ये सारे चीज़ें मैंने लिया है। तो इसमें मैंने लिया है, देख सकते हैं आप क्या-क्या चीज़ें हैं। मैंने यहाँ तिल लिया है, जीरा लिया है और मैंने यहाँ पे थोड़ा हल्दी, धनिया, मिर्च मसाला और थोड़ा सा अजवाइन और यही सारे मसाले जो होते हैं वो मैंने लिया है। और थोड़ा सा मैं यहाँ पे ऑयल डालूँगी और ऑयल डाल के इसमें एक अच्छे से मोयन कर दूँगी, क्योंकि इसमें थोड़ा सा गुजराती फ्लेवर होता है तो हमें वन स्पून के करीब इसमें शुगर मैंने ऐड किया है। क्योंकि अगर आपको नहीं पसंद है तो आप नहीं डालिएगा, स्किप कर दीजिएगा, पर अगर डालेंगे तो टेस्ट अच्छा आएगा इस थेपले का। अब मैं इस जो लौकी ग्रेट करके रखा था उसके अंदर इसको डाल दूंगी और इसी जो हमने लौकी लिया है उसी से हम इसको आटे को गूँथेंगे पहले और इतना मिला लेंगे कि इसमें मतलब गीला नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमें इसके अंदर दाल, आप चाहें तो अगर Leftover नहीं बनाना चाहते हैं तो आप ऐसे भी बना सकते हैं। तो अब हम यहाँ पे तुअर की दाल है, उसको अरहर की दाल, उसको मैं इसके अंदर डाल के और इसी से मैं आटे को गूँथूँगी। पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है इसमें। जो हमारी दाल बची है Leftover, हम उसी दाल से इस, इसका डो रेडी करेंगे। तो यहाँ पे आप देखिए मैंने डो रेडी कर लिया है और अच्छे से बहुत ही ऐसा नहीं डो होना चाहिए और 15-20 मिनट के लिए आप इसको सेट होने के लिए छोड़ दीजिए। तो अभी डो अच्छे से सेट करने के लिए हम कवर करके रख देंगे इसको।
तो अभी थोड़ी देर हम रेस्ट कर लेते हैं। तो अभी हम इसको अच्छे से एक बार और हाथों से मसल लेंगे अच्छे से ताकि चिकना हो जाए। अब हम इसके लच्छे पराठे बनाएं। आप चाहे तो सिंपल पराठे भी बना सकते हैं, लेकिन अगर लच्छा पराठा बनाते हैं तो बहुत टेस्टी लगता है। तो आज हम आपको प्लेन पराठा नहीं, लच्छा पराठा बताएंगे। तो लच्छा पराठा मैं दो तरीके से आपको बताऊंगी इसमें। ए, ए, तो दोनों तरीका ही आसान है, अगर जो आपको अच्छा लगे उससे आप बनाइएगा। तो सबसे पहले हम इसको रोल कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं अच्छे से रोल कर लेती हूँ। रोल करने के बाद फिर हम इसको जो है इसके ऊपर लगाएंगे थोड़ा सा घी या ऑयल, जो भी आपको पसंद हो वो लगा सकते हैं। तो देखिए हम रोल कर लेते हैं इसको, उसके बाद फिर हम इस पर घी लगाएंगे। तो यहाँ पे मैंने लगा लिया है। उसके बाद हम इसके ऊपर थोड़ा सा आटे को डालेंगे। उससे आटा क्यों डालते हैं, इसलिए डालते हैं कि जब हम इसको इसकी प्लेटें ऐसे डालेंगे तो ये चिपके नहीं आपस में। तो इस तरह से जैसे हम प्लेट बनाते हैं ऊपर नीचे करके, उस तरह से हमें इसकी प्लेट बनानी है। तो आप देख सकते हैं मैंने कैसे बनाया है। उसके बाद इसको आप थोड़ा सा दबा के और चौड़ा कर लें, लंबाई इसकी दे दें। उसके बाद इसको फोल्ड करना है। तो देखिए कैसे फोल्ड कर रही हूँ मैं। तो इस तरह से जैसे जैसे आप फोल्ड करेंगे तो उतने ही इसके लच्छे बनेंगे। अब हम इसको नीचे दबा देंगे, फिर उसको दोनों तरफ से दबाने के बाद फिर हम वापस से रोल करेंगे। तो देखिए मैं यहाँ पे फिर से रोल कर लेती हूँ। तो इसके देख सकते हैं आप लच्छे दिखाई दे रहे हैं। और ये, ये हुआ एक तरीका। तो ये तरीका अब मैं दूसरा तरीका आपको बताती हूँ। तो ये मैंने ले लिया है दूसरा लोई, और दूसरा लोई लेने के बाद फिर वापस से हम इसको भी उसी तरह से रोल कर लेंगे। ये मैं थोड़ा फास्ट मोड में आपको दिखाई हूँ, इसलिए थोड़ा लग रहा है आपको जल्दी जल्दी। तो यहाँ पे आ, मैंने ये भी रोल कर लिया है। और उसके बाद फिर सेम प्रोसेस जैसे मैंने उसमें किया था उसी तरह से करना है। इसके ऊपर लगा लेना है ऑयल और घी, जो भी आपको लगाना हो। उसके बाद जो है ये मैंने लगा लिया, ऊपर से फिर आटा डाल दिया है। अब इसको हमें प्लेटें नहीं बनानी, इसको हम कट करेंगे। तो आप देखिए इस तरह से इसके जितने पतले छल्ले लच्छे करेंगे आप उतने ही अच्छा इसमें लच्छे अच्छे आएंगे। तो आप देख सकते हैं मैं कैसे कर रही हूँ, इतने पतले पतले ही करने हैं। तो ये हो गया। अब हम इसको वाप, इस वापस से ऐसे करके फोल्ड करेंगे। तो ये थोड़ा सा फास्ट मोड है, इसलिए आप थोड़ा सा आपको जल्दी जल्दी लग लगेगा, लेकिन इसको हम थोड़ा संभाल के धीरे धीरे करेंगे। अब हम इसको आपस में एक बार थोड़ा सा रोल कर लेंगे और थोड़ा सा खींच लेंगे, लंबाई में कर लेंगे और वापस से वही प्रोसेस रहेगा रोल करने का। तो अभी आप देख सकते हैं वापस से मैं इस तरह से दबा के, ये आपको ऊंचा नीचा लगे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, जितने ऊंचा नीचा होगा उतना ही इसमें लच्छे अच्छे आते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये भी हो गया।
तो यहाँ पे अब मैं रोल कर लेती हूँ और रोल करके फिर हम सेकने के प्रोसेस में जाएंगे। तो यहाँ पे अब दोनों पराठे मैं रोल कर ली हूँ, अब मैं इसको सेकूँगी। तो चलिए, तो अभी मैंने तवा गरम कर लिया था पहले से ही और मैंने इसके ऊपर डाल दिया है। अब इसको एक साइड से सेकने के बाद दूसरे साइड से सेक लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सिक रहा है। जब एक साइड से अच्छे से सिक जाएगा तब फिर हम इसको इसके ऊपर घी या ऑयल जो भी आपको पसंद हो वो आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पे हम एक साइड से लगा लेते हैं, फिर पलट के और सेक लेंगे। जैसे सेम पराठे आप सेकते हैं, प्रोसेस वही है सेकने का, उसमें कोई अलग नहीं है। बस आपको जो बनाना है लच्छा पराठा उसमें ही थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। तो इधर मैंने पलट दिया है और इस साइड भी अब मैं लगा लूँगी इस तरह से। तो यहाँ भी मैं लगा लेती हूँ और दोनों साइड से सेक लेती हूँ और फिर उसके बाद दूसरे वाले को भी इसी तरह से सेकना है। तो एक सिक गया है, अब मैंने वो दूसरा लिया था, वो दूसरा भी मैंने यहाँ पे डाल दिया है। अब इसको भी मैं उसी तरह से सेम प्रोसेस से सेक लेती हूँ। तो एक साइड से होने के बाद पलट दूँगी, फिर दोबारा से पलटने के बाद फिर मैंने यहाँ पे जो है ऑयल लगा दिया है। तो यहाँ पे मैं दोनों साइड से अच्छे से सेक लूँगी। सेकने के बाद फिर मैं इसको आपको सर्व करके दिखाऊंगी।
तो फ्रेंड्स, लच्छा पराठा रेडी हो चुका है। इसको आप पराठा भी बोल सकते हैं, आप इसको थेपला भी बोल सकते हैं गुजराती भाषा में। तो यहाँ पे रेडी हो चुका है। इसको मैंने karonda ka achar के साथ सर्व किया है। ये karonda ka achar मेरे चैनल पे है, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मेरी न्यू रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी तो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अच्छी अच्छी रेसिपी देखने के लिए। तो मिलती हूँ फिर एक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye friends, good day, take care.